आज की वीडियो में मैं रिव्यू करने जा रही हूं और आज की वीडियो में मैं रिव्यू करने जा रही हूं Olay Regenerous Revitalizing Hydration Cream का The story behind making this video is मेरी सिस्टर यूज कर रही है ये प्रोड़क्ट 15-20 दिन हो गए उन्हें यूज करते हुए और उनको इसका बहुत ही अच्छा effect दिख रहा है इसलिए मैंने सोचा कि मैं इस वीडियो को आपके साथ सेयर करूँ आप में से जिनको भी इस प्रोड़क्ट को यूज करना चाहें वो इसके बारे में जान सेगी कि ये प्रोड़क्ट वर्क कैसे करता है अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइकन सेयर कीजे मेरे चैनल को सब्स्राइब कीजे और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करना मत भूलिए जब भी में कोई अपना नया वीडियो अप्लोड करो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सकते हैं चलिए बिना किसी देर के हम अपना ये वीडियो सुरू करते हैं इस प्रोड़क्ट के पैकजिंग ऐसी है काटन अभी मेरे पास है नहीं बट ये प्रोड़क्ट इस टाइप का है और आप देख सकते हैं इसमें ये फिल्वर धाय इसमें इसल्वर कलर का है इसटाइप से इसके उपर इनों ने घीलिट दिया आपका क्रीम अंदर प्रोटेक्टेड रहे, यह क्रीम कुछ पिंकिस टेक्स्टर्ड में है, तो इस टाइप की यह क्रीम है, और इसका प्राइस जो है, वो थर्टी नाइंटी नाइन रूपीज में है, आपको एमजल पे अवेलवल है, वहाँ आप चेक कर सकते हो, तो यह प्रोड़क्ट जो है, वो थोड़ी सी थिक कंसिस्टेंसी में है, तो यह नॉर्मल स्किन टाइप पे, कॉम्बिनेशन पे, और ड्राइ स्किन पे बहुत अच्छी काम करेगी, बट ऑईली स्किन पे यह उतनी अच्छी में भी काम न करें, क्योंकि यह थोड़ी ग्रिसी तो इसको बैसिकली एक नाइट में आप इसको लगा सकते हैं, बट इसमें SPF 15 दिया हुआ है, तो आप इसको डे क्रीम में यूज कर सकते हैं, तो आपको sun protection भी इसके साथ मिल जाता है, तो आप देख सकते हैं, बहुत थोड़ी सी क्रीम लगती है, यह तो 50 ग्राम का पेक, तो एटलेस टू मंथ चलना ही चाहिए, यह काफी ग्रिसे एफेक्ट देता है, तो ओयले स्किन वालों को मैं रेकमेंड नहीं करूंगी, उसके अलावा यह ड्राय स्किन वालों के लिए, नॉर्मल स्किन जिनकी है, या फिट जिनकी कॉंबनेशन स्किन है, उन पे यह चल लगाना, आप नाइट में इसको लगा सकते हो, सो यह क्रीम आपके स्किन को फर्म करती है, इसमूद करती है, आपके फाइन लाइन रिंकल्स को रेडियूस करने में हेल्प करती है, बहुत ही वीजिवल एफेक्ट आप देख सकते हो, विदिन 15-20 डेज, मेरी सिस्टर इसको यूज कर रही है, और उनको उनके अपने स्किन पे वीजिवल एफेक्ट दिख रहे हैं, और आपके जो यहाँ पे जो पोर्स होते हैं, थोड़े बड़े बड़े पोर्स जो हो जाते हैं, और पोर्स को भी स्ट्रिंग करने में, यह काफी हद तक हेल्प करती है, तो अगर यह थी आज का, आज की यह रिव्यू जो कि मैंने ओले रिजन रिस्ट की, की थी यह रिव्यू आपको कैसा लगा, मेरे को कमेंट में बताईए, तो आज के लिए सिफ इतना ही फिर मिलते हैं, किसी नए वीडियो में तब तक के लिए, बाबाई, कीप स्माइलिंग और बी ह झाली